देज की रासधानी दिल्ली में चल रहे किसान आंदोलन में समलित होकर वापस आए शत्यम कुमार सत्यम कुमार ने कहा कि हम किसान के बेटे हैं अधानी अम्वानी के बेटे नहीं यह जो सरकार द्वारा पारित तीन काले कानून, सरकार कॉपरेट को फाइदा दिलाने के लिए पारित किया है। उसी दर्मियान एक समय ऐसा आया, पुड़ी दिली का इंटरनेट बंद कर दिया गया। पुरे रिपोर्ट के लिए बच्वारा से दीपक कुमारा आये के रिपोर्ट। हमारे पिता दादा को कॉर्पोरेट के हाथो बंदुआ मजदूर बनाने के लिए ये तीनों कानून और समवैधानिक तरीके से संसद में सरकार द्वारा पास कराया गया। जिसके विरोध में पिछले दो महीनों से किसान दिली के विविन बॉर्डरों पर डटे हुए हैं। चातर नोजवान बिहार के परतेक जिले से AISF के नित्रितों में निकले थे जिससे कि हम लोग किशानों के समर्थन में अपनी एक जुटता प्रदर्शित कर सके और जब 26 जनवरी के परेड में हम लोग निकले तो लगबग 5 लाग ट्रेक्टरों पर 30 लाग किशान सवार थ किया उस रूट पर बेरिकेडिंग कर दी गई जब सरकार ने किशानों को रूट मुहिया करा दिया गया था तब उस रूट पर बेरिकेडिंग करने की क्या आविशक्ता दे और उसके बाद जब बेरिकेड तोरा गया किशानों द्वारा तो उन पर लाठी चार्ज किया गय पेलेट गंद दागे गए और इतनी कराके की ठंड में ठंडे वाटर केनन से उनका स्वागत किया गया उन पर लाथी चार्ज हुआ और बहुत ही एकडम अभदर तरीके से किसानों के साथ इस देश के अनदाताओं के साथ सरकार द्वारा बिभार रहा और कि पूरे किसान अं ज्वज को छुआ तक नहीं उसने सामने लगे खंबे पर निशान साहिव जिसको की भाजपा के IT सेल द्वारा खालिस्तान का जंडा कहा गया वह खालिस्तान का जंडा नहीं था वह निशान साहिव का जंडा था और किसान यूनियन का जंडा उसने वहां पर खंबे पर लग लग रहे हैं कि वह देश दुरोई हैं खालिस्तानी हैं इस तरह के अभधर बेभार किसानों के साथ किया जा रहा है लगातार और लगातार गोधी मीडिया के माध्यम से इस देश की सरकार किसानों के अंदोलन को बदनाम करने की कोशिश कर रही है इसलिए आप से निवेदन ह कि आपकी पतरकारिता पर पुरा विश्वास देश की जनता करती है और इस अंदोलन की सचाई मैं बताता हूं कि जिस समय लाल के लिए तक किसान पहुंचे उस समय पूरी दिल्ली का इंटरनेट बंद कर दिया गया मेरे पास उसका स्क्रीन सोट है जब मैसेज आया कि इंट इंटरनेट बंद के किया गया कि किसान वहां की रियलिटी नहीं बता सके और गोधी मीडिया अपना प्रोपगेंडा उरे देश में फैलाती रहे और उसके बाद लगातार देश में किसान अंदोलन को बहुत हद तक चोट पहुसान की सरकार ने कोशिश की लेकिन किसान सवित कर दिया पिछले कई सालों से जीएस्टी हो नोट बंदी हो उसके बाद सी एनर्सी हो राम मंदिर हो इन सब बेकार के मुद्धों में उलजा करके देश को सरकार ने रख दिया है आज जब जमीनी मुद्धों पर किसान अंदोलन कर रहे हैं तो इस अंदोलन को सरकार अज किसान के बेटे जो जवान में में संबने कर दिया गया है वहां पर कोई मंतरी का बेटा नहीं गया है वहां पर किसान का बेटा जवान आज लाठी ले करके अपने पिटा पर खड़ा आपका पड़िचा मेरा नाम सक्तेम भार्दवाज हुआ मैं बच्षवारा एएस्ट कांचा से कितना दिन पुर्व आप दिल्ली गये थे मैं 19 तारीक को दिल्ली गया था 26 जनवरी के परेड में सामिल होने के लिए और वहाँ पर किसान संगठनों का हुशला अफजाई करने क के लिए हम लोग चातर नौजवान बिहार से पस्चीम चंपारन जहां से महात्मा गंदी ने नील की खेती के खिलाब सक्त्या ग्रहां दोलन छेड़ाता वहां से हम लोगों ने इस यात्रा की शुरुआ था